Hello everyone, welcome to the upsc Framing class. Framing class में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखेंगे आईटीआई एग्ज़ाम का रिव्यू 19 दिसंबर 2022 में। जी हाँ, आज जो एग्ज़ाम हुई है उसमें कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं और आने वाली एग्ज़ाम में किस-किस टाइप के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। नॉन टेक्निकल में 25 नंबर का जो आपका जीएस आ रहा है। और जो नए व्यक्ति हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे telegram channel की लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको फ्री नोट्स मिलेंगे। तो चलिए हमारे चलते हैं लेक्चर की ओर। जी हाँ, किस किस टाइप से क्या क्या क्वेश्चन आए। आज जो वेटेज जो आया है यहाँ पर साइंस के 4 से 5 क्वेश्चन आए हैं। मैथमेटिक्स की अगर बात कर रहा हूँ तो मैथमेटिक्स के भी एवरेज जो रेगुलर जो आ रहे हैं 4 से 5 क्वेश्चन। कंप्यूटर से आज क्वेश्चन कम है, 3 क्वेश्चन कंप्यूटर से आए हैं। जीके से 6 से 7 क्वेश्चन और रीजनिंग से 4 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं। जी हाँ, सारे के सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं हमारे लेक्चर की ओर। कौन-कौन से क्वेश्चन आपके ITI TO exam में आए हैं। चलिए, कंप्यूटर से जो क्वेश्चन थे और कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं तो दोनों के दोनों देखते हैं। पहला जो क्वेश्चन कंप्यूटर से आया था एस एम पी एस। जी हाँ, इसका क्या फुल फॉर्म था? स्विच मोड पावर सप्लाई। जी हाँ, क्या था इसका? स्विच मोड पावर सप्लाई इसका फुल फॉर्म था। फिर एक क्वेश्चन आया था मेमोरी यूनिट से। मेमोरी यूनिट से था वन जी बी में एक जी बी में कितने एम बी होते हैं, तो ध्यान रखिए एक जी बी में एक हज़ार चौबीस एम, एम बी होते हैं, मेगाबाइट्स होते हैं। तो इसी में आपसे मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करना चाहूँगा कि बीट सबसे छोटी यूनिट होती है। जी हाँ, पटवारी के एग्जाम में भी पूछा गया हुआ है। फिर उससे बड़ी यूनिट होती है बीट्स। ये होती बीट मतलब होती 0 या फिर 1 होता है। बीट्स में 0 और 1 कहलाता है। जी हाँ, ये इसका प्लूरल फॉर्म है, तो ध्यान रखिए बेसिक बेसिक क्वेश्चन गलत होते हैं। निब्बल इससे बड़ी यूनिट होती है, निब्बल में एक निब्बल बराबर 4 बीट होते हैं। फिर होता है बाइट्स, एक बाइट्स बराबर 8 बीट होते हैं। जी हाँ, फिर होता है किलो बाइट्स उससे बड़ी, फिर megabytes, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zettabytes और योटाबाइट्स। इसके बाद भी होते हैं ब्रोंटोबाइट्स होता है। तो ये यहाँ तक आपको याद रखना है, योटोबाइट तक, तो ये इसकी फुल, आ, रेंज रहती है, ठीक है। और बिट्स, बिट जो है इसका फुल फॉर्म होता है बाइनरी डिजिट्स। जी हाँ, दिल्ली पुलिस में आ चुका है क्वेश्चन ये इस बार, तो ध्यान रखिए बिट्स का फुल फॉर्म बाइनरी डिजिट्स, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछा गया था नेटवर्क टोपोलॉजी से पूछा गया था, टोपोलॉजी से रिलेटेड था, बट, अ, दो टोपोलॉजी में यहाँ पर आपको समझा रहा हूँ। बस टोपोलॉजी क्या रहती है, एक सिंगल लेन रहती है और इससे सारे कंप्यूटर यहाँ पर क्या रहते हैं, कनेक्ट रहते हैं। और से, इसको सेंट्रल वाली केबल को सेंट्रल नोड के नाम से जानते हैं। दो टर्मिनेटर पॉइंट रहते हैं ए और बी। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल यहाँ पर रहेगा आपका ऑनलाइन एग्जाम। ऑनलाइन एग्जाम जो रहती है वो किस प्रकार से कनेक्ट होती है? बस टोपोलॉजी से कनेक्ट होती है, ठीक है। एक सेंट्रल नोड रहेगी और यहाँ पर सारे कंप्यूटर सिस्टम आसपास लगाए जाएंगे। तो बस टोपोलॉजी का एग्जाम्पल याद रखिए, ऑनलाइन एग्जाम जो आप देने जाते हैं, ठीक है। और क्या आया था, स्टार टोपोलॉजी में क्या रहता है, एक सेंट्रल कंप्यूटर रहता है और इसमें बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर क्या रहती है, कनेक्टेड रहती है। तो स्टार टोपोलॉजी, जी हाँ, कंप्यूटर के भी मैं लेक्चर डालूंगा बहुत ही जल्दी। इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन रहेंगे एक हज़ार, तो उसके लिए भी हम प्रिपेयर कर रहे हैं। चलिए इसके बाद क्वेश्चन पूछा था जीएस से, तानसेन का मकबरा, जी हाँ कहाँ पर है, तो ग्वालियर, ग्वालियर में अवस्थित है। एमपीजी के से भी दो क्वेश्चन थे। फिर एक क्वेश्चन था आपके एग्जाम में ए क्यू आई, जी हाँ ये रिपीटेड क्वेश्चन है। तो ए क्यू आई क्या है, एयर क्वालिटी इंडेक्स, ठीक है, वायु गुणवत्ता सूचकांक जो है ए क्यू आई का फुल फॉर्म पूछा गया, तो ध्यान रखिएगा एयर क्वालिटी इंडेक्स है। चलिए एक क्वेश्चन था आपके एग्जाम में, रानी रूपमती का महल कहाँ पर स्थित है, तो ये जिले धार जिले में अवस्थित है। जी हाँ, रानी रूपमती का महल कहाँ पर है, धार में। फिर एक करंट अफेयर से मान लीजिए सेबेस्टियन वेटल, जी हाँ कौन से खिलाड़ी है, जी हाँ ध्यान रखिएगा कौन से गेम के खिलाड़ी है, तो फार्मूला वन ड्राइवर है जो लगातार 2010 से अभी तक विश्व चैंपियन रहे हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि 2010 से अभी तक लगातार चैंपियन रहे हैं, तो इन फेमस है, आने वाले एग्जाम में जो पटवारी और दूसरी एग्जाम होना है तो वहाँ पर भी पूछा जा सकता है। फिर आपके एग्जाम में पूछा था उन्नीस सौ सत्ताईस से संबंधित, जी हाँ 1927 से संबंधित सुधार के लिए कौन सा कमीशन बनाया गया था, तो साइमन आयोग आया था उन्नीस सौ सत्ताईस में, जी हाँ। फिर विज्ञान से क्वेश्चन था जिप्सम का रासायनिक सूत्र, तो जिप्सम के बाद एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है आने वाले एग्जाम में, जिप्सम का रासायनिक सूत्र है C S O four two H two O. इसी में मैंने प्रोसेस ऐड करी है, जिप्सम को अगर 120 डिग्री सेल्सियस पर अगर गर्म करते हैं तो हमारा बनता है P O P. P O P का फुल फॉर्म आ सकता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसका सूत्र होता है C S O four half H two O. जी हाँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। अभी जिप्सम पूछ सक, पूछा गया है तो नेक्स्ट एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं पी ओ पी का सूत्र, तो यहाँ टू की जगह हाफ एच टू ओ होता है, बिल्कुल ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर एक क्वेश्चन पूछा गया था बॉक्साइट का रासायनिक नाम, जी हाँ बॉक्साइट जो है एल्यूमिनियम का अयस्क के और है, इसका रासायनिक नाम है हाइड्रेट एल्यूमिनिया। चलिए और कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे देखते हैं स्टूडेंट्स। ब्यूटेन का रासायनिक नाम भी पूछा था, तो ध्यान रखिए सी फोर एच टेन, तो यहाँ पर याद रख लीजिए मीथेन सी फोर, ठीक है, तो मीथेन और इन सब के भी पूछ सकते हैं आपके एग्जाम में। जी हाँ, मीथेन का क्या होता है सी एच फोर होता है, तो ये एग्जाम पर। फिर मैथ्स से जैसे कि हम रोज डिस्कस कर रहे हैं, मैथ्स से एच से क्वेश्चन था, ब्लड रिलेशन से एक क्वेश्चन पूछा गया था रक्त संबंध से, मैथ्स में नाव और धारा से पूछा गया था, रेशो वाले क्वेश्चन जरूर आ रहे हैं, एक से दो क्वेश्चन बिल्कुल। फिर बोडोमास से यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया था, बोडोमास से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, ठीक है। रीजनिंग की बात करें तो विषम की पहचान करें, कोडिंग डिकोडिंग जो जनरल टॉपिक है ये रेगुलर एग्जाम में आता है, यहाँ से भी क्वेश्चन था स्टूडेंट्स।
फिर एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में साइंस का और बच रहा था, कार्य का मात्रक पूछा गया था, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी से यहाँ पर एक न्यूमेरिकल पूछा था, तो ध्यान रखिए काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है, तो इससे रिलेटेड है, ये ध्यान रखिएगा। कुछ एक्स्ट्रा में मैं आपको बता देता हूँ, विश्व का प्रथम नेटवर्क शायद आने वाले एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहीं ना कहीं तो आएगा। प्रथम नेटवर्क कौन सा है? आरपानेट है। आरपानेट का फुल फॉर्म पूछ सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा advance research project agency network है इसका फुल फॉर्म। और 1969 में सबसे पहला एक्सपेरिमेंट करा गया था पहला इंटरनेट, जी हाँ, अमेरिका के द्वारा, मिलिट्री के द्वारा। तो आपको लेक्चर कैसा लगा शेयर ज़रूर करिएगा और आप रेगुलर रिव्यू के लिए हमसे ज़रूर जुड़िएगा। Thank you.